नमस्कार। धनु राशि के जातकों के लिए वर्ष 2021 का वार्षिक राशिफल किस तरह की फल सूचनाएं सामने रख रहा है, इसका संपूर्ण चर्चा वृतांत लेकर हम आप सभी के सम्मुख यहाँ हाजिर और उपस्थित हैं। इस पथ के ऊपर हम आगे बढ़ें उसके पहले एक छोटी सी सूचना आपको देता हुआ चलूं। पिछले वर्ष की भांति ही आप यदि अपना वार्षिक वर्षफल तैयार करवाना चाहते हैं, ये तो एक तरह से मासेस ड्रिवन अप्रोच के साथ में चलता है, किंतु अगर आप अपना वार्षिक वर्षफल तैयार करवाना चाहते हैं जो कि जन्मतिथि, जन्म समय और जन्म स्थान के ऊपर आधारित रहता है और साथ ही साथ में जो पोजीशंस आपके लिए प्रत्यंतर विंशोत्तरी क्रम की चलती है, उन सारी ही जानकारियों को एक समागम के साथ में लेते हुए आपके प्रश्नों को समाहित करते हुए जो वार्षिक वर्षफल तैयार होता है उसकी अधिक जानकारी के लिए आप हमारे जोधपुर के कार्यालय में संपर्क कर सकते हैं। तो वहीं आप देखें कि जो चार्टिंग आप देख रहे हैं ये 1 जनवरी 2021 के वार्षिक स्तर के शुरुआत की है, जहां पर ग्रहीय व्यवस्था में देव गुरु बृहस्पति और शनिदेव निरंतर क्रम में यहाँ द्वितीय भाव में ही रहने वाले होंगे। शनिदेव स्वराशि स्थान में रहेंगे, तो वहीं देव गुरु बृहस्पति 1 से 5 अप्रैल तक यानी 1 जनवरी से 5 अप्रैल 2021 तक के समय अंतराल में मकरस्थ और उसके बाद में यहाँ कुंभ की स्थितियों में रहेंगे। नीचस्थ स्थितियों से बाहर निकलकर अतिचारी भी होंगे। 5 अप्रैल से लेकर 14 सितंबर 2021 तक का वो समय रहेगा। 14 सितंबर से लेकर 20 नवंबर 2021 तक देवगुरु बृहस्पति पुनः यहाँ मकर राशि में ही रहने वाले होंगे। केतु यहाँ वृश्चिक राशि में चलायमान, तो वहीं पर जो राहु हैं यहाँ रोग और शत्रु हमता की स्थितियों को बनाएंगे, सिक्स्थ हाउस में ही चलायमान रहेंगे। जनवरी और फरवरी में मंगल का जो प्रभाव है वो पंचम भाव के ऊपर पूर्णकालिक तौर के ऊपर रहने वाला है। सूर्यदेव की स्थितियां शुरुआती स्तर पर 14 दिनों के लिए धनु राशि स्थान में, उसके बाद में मकर संक्रांति जैसा त्योहार और सूर्यदेव मकर में गमन करने वाले होंगे। बुध की पोजीशन शुरुआत में यहाँ पर आप देखेंगे धनु राशि स्थान में ही, तो चंद्रमा शुरुआती 2 दिनों के लिए यहाँ अष्टम भाव में अष्टमेश होकर चलायमान रहने वाले होंगे। हम चर्चा करते हैं प्रथम भाव के साथ में व्यक्तित्व क्या कह रहा है। आप देखिएगा कि व्यक्तित्व को जब भी अनुभव मिलते हैं और उस अनुभव के साथ में जब व्यक्ति खड़ा होकर आगे देखता है तो उसको मालूम चल जाता है कि गलतियां कहां कहां नहीं करनी है और कहां धीमेपन के साथ में चलना है। फैसिनेशंस ने बारंबार धोखे दिए, लोग हमारे पास में योजनाएं ले लेकर आए, किंतु उस योजना की तरफ हम बढ़े तो वो फेलियर साबित हुई। ऐसी स्थितियों की ओर व्यक्ति अब बढ़ने से कतराता है, हिचकिचाता है। ये स्थितियां अब आपके लिए यहाँ पर रहती हुई नजर आएंगी। वहीं वर्ष की शुरुआत ही एक अलग तरीके के आत्मविश्वास के साथ में हो रही है और इसी आत्मविश्वास की वजह से आप अपने लिए नौकरी पेशा जीवन में ये संकल्प लेना चाहते हैं कि मैं किसी चेंज की ओर जाऊंगा, तो मार्च के अंतिम पंद्रह दिनों का समय अंतराल और साथ ही साथ में अप्रैल के जो एक तरह से शुरुआती पंद्रह दिनों का समय अंतराल है वो अति महत्वपूर्ण रहेगा। वहीं बात करूं तो फरवरी और मार्च के महीने में भी किसी भी परिवर्तन की ओर आप जाना चाहेंगे, वो समय भी सार्थकता की उपलब्धि को आपके सम्मुख लेकर आने वाला होगा। परिवर्तन में विश्वास ये आप जरूर बनाकर रखिएगा, ये व्यक्तित्व का सबसे बड़ा गुण है। जो लोग आपके जीवन से दूर हो चुके थे किसी न किसी कटुता की वजह से, वो यहाँ फिर से जुड़ाव की ओर आ रहे हैं। ये एक समय का सबसे प्रमुख संबल आपके लिए है। साढ़े साती अपने अंतिम प्रवास काल के साथ में है और अंतिम प्रवास काल के साथ में चलती हुई साढ़े साती आपको निरंतर संगठित तौर के ऊपर एक विश्वास देकर जाने वाली होती है कि जो कर्म अब आप कर रहे हैं उसमें अनुभव का मिश्रण है और सफलता सामने है। ऐसी सफलता की ओर अब आपकी यात्रा प्रवेश कर चुकी है, तो उसी ओर हमको गमन करना चाहिए। वहीं द्वितीय भाव की मैं चर्चा करूं तो द्वितीयेश होकर शनिदेव द्वितीय भाव में ही रहेंगे और ऐसी स्थितियों में वाणी संबंधित कामकाज में एक स्पष्टता मिलती है। भले ही आप पब्लिक रिलेशन को डील करते हैं, ह्यूमन रिसोर्सेज के साथ में हैं, वक्ता संबंधित स्तर के ऊपर हैं, शब्दों को लपेट कर प्रस्तुत करने की जो स्थिति होती है वो आपके साथ में नहीं रहेगी। स्पष्ट वादिता के साथ में चलता हुआ व्यक्ति विशेष अपने लिए धनागमन की स्थितियों को भी सहेजता चला जाएगा। ये एक स्पष्ट आधार यहाँ पर नजर आता है। तो वहीं एक निवेदन मैं आपसे और भी करूंगा कि कुटुंबी जनों के साथ में आप कहीं पर भी महान्यायाधिपति बनने से बचिएगा। मैं कह रहा हूं ये तरीका बिल्कुल सही है, आप सभी को इसी ओर चलना चाहिए। वहीं आप कहते हैं कि मेरा अनुभव तो ये कहता है कि तरीका ठीक है, आप सभी इसी ओर चलते हैं तो हम शायद ज़्यादा बेहतरी की ओर जा पाएंगे, बाकी आपकी मर्जी। ये जो शब्दों का समूह है पूरे ही अर्थों को परिवर्तित करके रख देता है। एक में डोमिनेशन है और एक में आग्रह है। आप आग्रह की स्थितियों को इस वर्ष ज्यादा अपने साथ में लेकर चलें तो वहीं जो धनागमन है वो तो आपके लिए मध्यम दर्जे के साथ में रहेगा ही। पुराने अटके हुए जितने भी वाद और विवाद हैं, संपत्ति संबंधी अधिकार हैं, शनिदेव की तीसरी दृष्टि वहां आपको बेनिफिट देती चली जा रही है। ये एक प्रमुख आधार बना हुआ है। तो वहीं पर धनागमन को सहेजने में आपको काफी हद तक मशक्कत करने की आवश्यकताएं रहेंगी। तो वहीं थर्ड हाउस की यदि मैं चर्चा करता हूं तो जो तृतीयेश हैं वो स्वयं से द्वादश होकर यहाँ सेकंड हाउस में रहेंगे। इसी वजह से जो यात्रा संबंधित कामकाज होते हैं वहां संघर्ष ज्यादा है, स्पष्टता की कमी है। तो इसी वजह से ऐसे जो भी कामकाज जो छोटी-छोटी यात्राओं के साथ में होते हैं वहां आपको बहुत ज्यादा मेहनत इस वर्ष करनी रहेगी।
आप अपनी किसी भी प्रमोशन के साथ में या जॉब चेंज के साथ में अपने घर के पास में आना चाहते हैं तो फाइनेंशियल फ्लो में थोड़े से कॉम्प्रोमाइज करके ऐसी पोजीशंस को एक्सेप्ट करने की ओर आप जा सकते हैं। वजह यह है कि जो पराक्रम भाव के अधिपति हैं वो देव गुरु बृहस्पति के साथ में है और धन भाव के भीतर है, तो वहां थोड़ी सी स्क्वीज करने वाली अप्रोच मिल जाती है। महत्वाकांक्षाओं के ऊपर इस पूरे ही वर्ष आप नियंत्रण स्थापित करके चलिएगा। हालांकि अब आप में इतना धैर्य आ चुका है कि कहीं पर भी आप गफलत में उलझने वाले नहीं होंगे। लुक्रेटिव ऑफर कितना स्थायी है, जब ये व्यक्ति समझ लेता है तो वो उलझता नहीं है। ये स्थितियां वर्ष पर्यंत आपके लिए यहां पर रहने वाली है। तो वहीं चतुर्थ भाव की मैं चर्चा करूं, आप देखिएगा कि जो भूमि संबंधित जो भी निर्णय होते हैं, किसी फ्लैट की पोजीशन की ओर आपको जाना है, अपने आशियाने का आपको निर्माण करवाना है या किसी भी भूमि को परचेस करने की ओर जाना है, कोशिश ये कीजिएगा कि जो पुरानी भूमि होती है उस तरफ हम जाने का प्रयास करें, यानी कि जो कई बार खरीदान और बेचान की तरफ गई है, ऐसी भूमि की ओर जाना आपके लिए लंबे समय तक सार्थक रहने वाला होगा। आप कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज में और वहीं जो एक तरह से ऑयल संबंधी कामकाज होता है, शिक्षा संबंधी कामकाज, एक बात आप और यह याद रखिएगा कि सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में भी लंबे समय की कोई भी नींव आप लगाकर चलना चाहते हैं, वहां बेहतरी की पूरी पूरी गुंजाइशें बनी हुई है, कहीं पर भी इनकार करने की वाली बात नहीं है। दूसरे स्तर पर यह भी समझकर चलना होगा कि जो चतुर्थेश की स्थितियां हैं वो द्वितीय भाव में है, इसी वजह से माता स्थान के साथ में आपका जुड़ाव बढ़ने की संभावना परोक्ष तौर के ऊपर रहेगी। किसी ऐसे कामकाज की शुरुआत आपके लिए आसानी के साथ में हो सकती है। तो वहीं पंचम भाव, यहां पर जो टेक्निकल एजुकेशन से संबंधित जो भी विषयक क्षेत्र रहते हैं, मंगल जनवरी और फरवरी के महीने में वहां आपको मेजर लेवल के बेनिफिट दे सकते हैं। आकस्मिक धन लाभ जो कि शेयर मार्केट संबंधी क्षेत्र के साथ में जोड़कर जीवन में एक निखार लेकर आने वाला होता है, वहां पर भी अटूट संभावनाएं आपके लिए चलने वाली होंगी। एक बात और मैं यहां पर स्पष्ट करता हुआ चलूं कि जो संतान पक्ष के साथ में आपके लिए विवाद चल रहे थे वो और अधिक बढ़ने वाले नहीं हो, वहां नियंत्रण स्थापित कीजिएगा अपनी वाणी के ऊपर। एक महत्वपूर्ण चर्चा और, आप यदि फैमिली वे की ओर हैं और 12 टू 16 वीक्स की साइकिल एक तरह से कंप्लीट हो चुकी है, फिर से प्रोफेशनल लाइफ को कुछ समय के लिए ज्वाइन करना चाहते हैं, मेरा निवेदन है कि यात्राओं में और अपने कामकाजी जीवन में आप थोड़ी सी अभी तक सावधानी बरतिएगा। सहजता की आवश्यकता स्वास्थ्य को लेकर है, कामकाज पूरे जीवन करना है, किंतु ये जो 36 वीक्स की साइकिल है पहले इसको बहुत अच्छे से पूर्ण करने की ओर आपको जाने का प्रयास करना चाहिए। ये भी याद रखें कि शिक्षा अभी-अभी आपने समाप्त की है और उसके बाद में अपने कामकाज की ओर आप जाना चाहते हैं या नौकरी पेशा जीवन की ओर जाना चाहते हैं, त्वरित गति के साथ में लिए गए निर्णय आपके लिए सहयोगी सिद्ध होने वाले होंगे। ये पंचम भाव की प्रवृत्तियां पूरे ही वर्ष पर्यंत स्थितियों को दर्शाने वाली होती है। किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं या विदेश संबंधी स्थितियों के साथ में कोई भी आप प्रिपरेशन करने की ओर हैं, वहां पर भी ये समय आपके लिए पूर्णतया सहयोगी बना हुआ है। वहीं सिक्स्थ हाउस, यहां जो राहु की स्थितियां हैं ये आपके लिए किसी भी तरीके से नेगेटिविटी स्वास्थ्य में हावी नहीं होने देने वाली है, ये बात ध्यान रखिएगा। शत्रु भी यहां पर उतने हावी नहीं हो पाएंगे। जो भी लोग आपके लिए ऑफिस कल्चर में किसी भी तरीके की कॉन्स्पिरेसी को क्रिएट करने का कार्य कर रहे थे, वो भी अब लगातार एक दूरी बनाए हुए हैं आपसे, और आप जिस तरह से कर्मशील रहे हैं और ऐसी सारी ही इनडायरेक्ट नेगेटिव अप्रोचेस को संभालने की ताकत आपके साथ में रही है, वो बहुत बड़ा गुण है आपका। वहां से अब कोई भी चिंता की आवश्यकताएं आपको नहीं है। हालांकि नसों से जनित जो रोग होते हैं उनसे थोड़ी सी सावधानी आप इस वर्ष के दूसरे अंतराल में जरूर रखिएगा। ये भी एक निवेदन प्रमुखता के साथ में। यहां पर आपके लिए जो ऋण संबंधी स्थितियां बनी हुई थी, देव गुरु बृहस्पति की जो दृष्टि यहां सिक्स्थ हाउस के ऊपर है, ये जिस तरह से व्यक्ति के वजन में बढ़ोतरी देती है, उसी तरीके से उसकी कार्यशैली में बढ़ोतरी देकर उसके ऋण की स्थितियों को घटाने वाली हो जाती है। व्यक्ति के जब मन और मस्तिष्क में एक ही बात लगातार घूमने लगती है कि मुझे अपने फाइनेंशियल बर्डन कम करने हैं, तो वो व्यवस्थित तौर के ऊपर दूसरी सारी स्थितियों को हटाता है और उस गोल की ओर लग जाता है जहां से सफलता का प्रतिबिंब उसके जीवन के भीतर उतरता है। ये पोजीशंस आपके लिए रहने वाली है। किंतु जहां पर भी आपको शंका हो, जहां पर भी आपको लगे कि मैं एक नेगेटिविटी की ओर जा रहा हूं, वहीं पर ऋण संबंधी किसी नएपन को आपको रोक देना चाहिए। एक्सपांशन की पोजीशंस है, किंतु अभी यदि हम रुक पाएं तो ज्यादा बेहतर। ऐसा कोई भी निर्णय सामने आता है तो वहीं पर आप खुद को ठहराव की ओर लेकर चले जाइएगा। कुछ दिनों तक रुकने के बाद में निर्णय को आगे बढ़ाना चाहिए। वहीं सप्तम भाव, यहां आप एक विशेष स्थिति देखेंगे। आप देखेंगे कि सूर्यदेव की जो स्थितियां हैं शुरुआत में यहां सप्तम भाव को सपोर्ट करने वाली होगी। व्यापारिक जीवन में आत्मविश्वास बना रहेगा। देव गुरु बृहस्पति की जो पोजीशंस है वो भी यहां 5 अप्रैल से लेकर जो सितंबर तक का समय अंतराल है पूर्णतया यहां सेवेंथ हाउस को सपोर्ट देगी। तो इसी वजह से व्यापारिक जीवन में एक विश्वस्त स्थिति बनी रहेगी। जो लोग बारंबार आपको लीकेज से परेशान कर रहे थे या जिन लोगों को आप व्यापार में एक तरफ करके किसी नए जुड़ाव की ओर जाना चाह रहे थे, जो स्वयं के लिए, स्वयं के व्यापारिक प्रतिष्ठान के लिए हितकर है, ऐसे निर्णय भी सहयोगी सिद्ध होंगे आपके लिए। व्यापारिक साझेदारियों के साथ में चलना और वहीं से उन्नति के मार्ग को प्रशस्त करना, ये स्थितियां भी बहुत अच्छे से नजर आती है। किंतु गृहस्थ जीवन में शुरुआती तीन महीनों में आप बहुत ज्यादा कंट्रोल रख कर चलने वाले हों। अपनी वाणी पर नियंत्रण रखिएगा। दोनों ही महानुभाव यदि प्रोफेशनल लाइफ में हैं तो एक दूसरे पर आक्षेप लगाने वाली जब स्थितियां आती है, आप समझौते के साथ में चलें। जीवन में खुशियों की जो दरकार है वो भी उतनी ही है जितनी कामकाज की, तो इसी वजह से गृहस्थ को संभालना बहुत ज्यादा आवश्यक है। जब देवगुरु बृहस्पति पराक्रम में प्रवेश कर जाएंगे, सप्तम भाव पर नियंत्रण करने वाले होंगे, तो उसके बाद में कोई भी चिंता की आवश्यकताएं आपको नहीं रह जाएंगी। वहीं गृहस्थ जीवन की ओर से कुछ अच्छी खबरें भी आपको मिल सकती है, जैसा कि उनका प्रमोशन या फिर उनके कामकाजी जीवन के अंदर अच्छी खासी वृद्धि। वहीं अष्टम भाव, यहां आप देखिए देवगुरु बृहस्पति अपने उच्च राशि स्थान को जब देखने वाले होंगे, विदेश संबंधी गतिविधियों में संभावनाएं आएंगी। जो हिडन टैलेंट आपने बहुत अच्छे से अपने भीतर इवॉल्व करके रखा हुआ है, अब वो जब लोगों के सामने आएगा तो फाइनेंशियल गेन को भी एस्टेब्लिश करने वाला होगा। कर्म शांतिपूर्वक आपके जीवन को निरंतर विकास क्रम की ओर बढ़ा रहा है। मेटल संबंधी कामकाज, रिसर्च एनालिसिस संबंधी कामकाज में जो सफलता के मानक आप स्थापित करना चाह रहे थे वो अब एक सिरे के साथ में आपके साथ में रहने वाले हैं। ये भी एक स्पष्ट दृष्टिगोचर स्थिति है। हिडन प्रॉब्लम्स बारंबार इस वर्ष आपको नहीं सताने वाली है, या जो भी परेशानियां लंबे समय से बनी हुई है आप उसको सामने लाते हैं, सबसे पहले उसको हल करने की ओर जाते हैं। ये संकल्प शक्ति भी इस वर्ष आपके भीतर रहने वाली है। वहीं नवम भाव की मैं चर्चा करता हूं तो आप देखिए कि शुरुआत में ही आपको भाग्य का जो सहयोग है वो बहुत अच्छे से मिल रहा है। भाग्येश स्वयं यहाँ राशि भाव के भीतर, तो इसी वजह से एक संगठित स्थिति आपको मिलती चली जाएगी। फरवरी और मार्च के महीने में भाग्य बहुत अच्छे से सहयोगी होगा। दर्शन की जो स्थितियां हैं वो मन के भीतर बहुत गहरे से पनपी हुई होगी, अनुभव सहयोग देने वाले होंगे। तो वहीं पर हायर एजुकेशन में जो अटकाव बने हुए थे और रुपए पैसे को लेकर के उनकी व्यवस्था नहीं होने की वजह से हम अपने सपनों को पूर्ण करने की ओर नहीं जा पा रहे थे, ये वर्ष ऐसी सारी चिंताओं को दूर करेगा और आप अपने सपनों को पूरा करने की ओर आसानी से पथ में बढ़ते चले जाएंगे। ये भी एक प्रमुख आधार है। आध्यात्मिक चिंतन निरंतर विकसित होगा, इसी वजह से मन में संतुष्टि प्रदायक स्थितियां भी आपके साथ में चलती चले जाएंगी। ये भी एक अच्छी स्थिति। तो वहीं दशम भाव, यहां आप देखिएगा कि पिता के साथ किसी भी कामकाज के अंदर हैं, छोटी छोटी नोकझोंक से आपको बचना चाहिए। वर्किंग एक्सपर्टीज में ओवर कॉन्फिडेंस रखने से बचना आपके लिए बहुत ज्यादा आवश्यक है। प्रबंधन संबंधी कामकाज के अंदर बड़े निर्णय की ओर यहां आसानी से जाया जा सकता है। कोई भी नेगेटिविटी नहीं, तो इच्छा शक्ति का अभाव स्वभाव में दूर दूर तक भी नहीं है। इसी वजह से आप अपने लिए ऐसे ही सारे कामकाजों को हाथ में लीजिएगा। सबसे पहले जो लंबे समय से अटके हुए थे जहां निराशा का भाव मन के भीतर था उसको हटाएं और अब कामकाज की ओर जाना आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर है। वहीं पर इस बात को भी आप स्मृतियों में रखिएगा कि यदि किसी व्यक्ति विशेष को जो कि ज़रूरत में है, पारिवारिक जन है, उसको साथ में जोड़ना चाहते हैं तो उनके लिए कोई ना कोई नया एरिया स्पेसिफिक आप प्रिपेयर जरूर करें, जिससे कि वो भी सफलता के मार्ग की ओर चलते चले जाएं। एकादश भाव की स्थितियां अति महत्वपूर्ण है। आप देखें कि धनेश एक तरह से अपने उच्च राशि स्थान को, जो कि सर्वांगीण लाभ का भाव है, वहां पर जब देखने वाले हो जाएंगे तो आपके लिए धन की उत्तरोत्तर वृद्धि कामकाज के साथ में जुड़ी हुई है। वो धन जो सहजता के साथ में नहीं, संघर्ष के साथ में प्राप्त होता है, व्यक्ति उसको बहुत अच्छे से सींचने वाला होता है और उसका निवेश भी बहुत बेहतर तरीके से कर पाता है। ये स्थितियां सामने है। हालांकि इसमें यह बात जरूर है कि जो बहुत बड़ा फाइनेंशियल फ्लो होता है वो स्थितियां नहीं है, जो आपको एक रिलीफ मिलनी चाहिए और ये मालूम चल जाना चाहिए कि साढ़े साती का अंतिम प्रवास काल मुझे बहुत कुछ दे रहा है। ये सारे ही संकेत अब आपके सम्मुख यहां स्थापित रहने वाले होंगे। एक निवेदन मैं आपसे यहां पर और भी कर रहा हूं कि संतान पक्ष के साथ में जुड़े हुए निर्णय या भाइयों के भविष्य को अपने साथ में जोड़कर रखने वाले जो भी निर्णय है वो आप त्वरित गति से लेते चले जाइएगा। यहां आप देखें कि जो शनिदेव की स्थितियां हैं, पूरे ही वर्ष अपने उच्च राशि स्थान को सहयोग करने वाली देव गुरु बृहस्पति भी 5 अप्रैल से 14 सितंबर तक अपनी नौवीं दृष्टि से लाभ भाव की स्थितियों को अमृतमयी आधार देने वाले होंगे। तो इसी वजह से फाइनेंशियल गेन और आपकी मेहनत का यथेष्ट फल मिलता चला जाएगा। वहीं जो ये द्वादश भाव की स्थितियां हैं, यहां पर आपके लिए जो कोर्ट कचहरी संबंधित मामला थे, शुरुआती 3 महीनों में आपको बहुत अधिक सावधानी बरतने की आवश्यकता है और उसके बाद में रफ्तार अपने आप आपको बेहतर परिणाम देती चली जाएगी, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। मोक्ष कारक स्थितियां जब भी हो और यहाँ पंचम भी आध्यात्मिक चिंतन को जन्म दे रहा हो तो व्यक्ति प्रत्येक स्तर पर संतुष्ट होता चला जाता है। खर्चे अनायास ही निकल कर आएंगे, किंतु खर्चों के एक तरह से जो प्रबंध के एक तरह से रूपक बनने चाहिए उसमें भी कोई दिक्कत और परेशानी आपको नहीं आने वाली है। तो ये था धनु राशि के जातकों के लिए वर्ष 2021 का वार्षिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ में आपके सम्मुख हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।